हाई गाईस वेलकोब बाक तो माय चानल आई होप यो आल डूइंग से वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी ड्रम स्टिक से अचार कैसे बना सकते हैं यह जो पेड आपने देखा यह हमारा ही पेड है हमने लगाया था इसे अब यहीं से हम थोड़े से ड्रम स्टिक्स कट करके इससे अचार बनाएंगे यह बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों आपको जरूर ट्राइ करना चाहिए तो सबसे पहले आपको चाहिए होगा कि यहाँ पे तीन ड्रम स्टिक्स तो यहाँ पे मैं थोड़े मोटे मोटे वाले ड्रम स्टिक्स ले रही हूँ इसमें जो भी drumsticks हमने cut करके रखे थे वो drumsticks हम अभी इसमें डालेंगे तो flame को बिल्कुल medium flame में रखना है और जैसी आप डालते हैं इसमें थोड़ा सा lightly sound आना start हो जाता है 5 मिट के बाद बहुत जादा sound आना start हो जाता है जैसी ऐसा sound आएं तो flame को off कर दीजिए तो इस time पे हम इसे थंडा होने के लिए बगल में रख देते हैं अब एक separate plate ले लिजे इसमें एक बड़ा चमच मेती के दाने आड़ कर लिजे और one and a half चमच इसमें राई आड़ कर लिजे अब इन्हे lightly fry करना होगा एक low flame पे कढ़ाई रख लिजे या तो कोई भी pan रख लिजे low flame पे इससे अच्छे से भून लेजे तो पांच मिन्ट के लिए भून लेजे इसमें थोड़ी से cracking sound आने start हो जाएंगे तब flame को off करके ठंडा कर लिजे जैसी ये ठंडा हो जाए एक grinding jar इसे फाइन पाउड़ करना है तो इसमें मैंने पूरा डाल लिया है धखल लगा के से cover करके है के grind कर लूँ तो यहां पे मैंने grind कर लिया है अब इसमें transfer कर लेते हैं तो transfer करने के बाद इसमें एड़ करेंगे वन एंडाफ सब्सक्रा थोड़ा सा जादा नमक और नमक या तो छोटा सा पैन रुक लीजिए इसमें चार से पांच स्पून तेल डाल लीजिए जैसी हलका सा गरम हो जाए चना दाल और थोड़े से उरत दाल इसमें डालके फ्राइ कर लीजिए इन्हें हलका सा फ्राइ करने के बार इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा राई और चार से 5 लसुन यह optional है दोस्तों उसके बाद इन्हें अच्छे से फ्राइ कर लीजिए तो जैसी यह हलका सा फ्राइ हो जाए इसमें हम 2 स्पून इमली का पेस्ट एड़ करेंगे तो यहां पर जैसे आप एड़ कर लें इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और यहां पर जो इमली का पेस्ट मैंने दिखा है इसको अभी रेसिपी मैंने आरड़ी यूटुब पर अप्लोड किया है आप देख सकते हैं उसके बाद 2-3 मिंट क करने के बाद इसे भी हम इसमें ट्रांसफर कर लेंगे तो ट्रांसफर करने के बाद यह थोड़ा सा ओईली और लिक्विडी लगेगा बट 2-3 मिंट के बाद यह बहुत ही पास आजाएगा और यह थोड़ा सा टाइट हो जाएगा तो अचार में जो ओईल आपको दिखाए जरूरी है तो धकल लगा के एक दिन के लिए वेट करते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं एक दिन के बाद ओईल जो है थोड़ा सा उपर आ चुका है अब एक बर अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसे सर्फ कर सकते हैं चावल में इसे मिला के खाए बहुत ही जादा आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी ड्रम स्टिक के पते से डाल कैसे बनाते हैं यह काफी टेस्टी और बहुत ही जादा हेल्दी रेसिपी है तो आपको ज़रूर इसे ट्राय करना चाहिए अगर आपने अभी तक ट्राय नहीं किया है तो तो सबसे पहले आप आपको चाहियोगर ड्रम स्टिक के पते यहां पर आप ट्राय कीजिए कि बहुत ही सॉफ्ट जो पते होते हैं लाइट ग्रीन कलर के वो पते ले लीजिए और इसे एक न्यूस पेपर में रखके 12 घंटे के लिए कवर कर दीजिए 12 घंटे बाद जब आप निकालेंगे तो इसकी जो भी डंडिया हैं सारी इस तरीके से पगड़ के आप उठाईए तो यह बहुत ही अच्छे से अराम से पत्ता अलग हो जाएगा और जो डंडी वगेरा है वो सारे अलग हो जाएंगे छोटे-छोटे जो भी हैं वो सारे नीटली आप निकाल लीजिए बात में तू प्लेट में ड्रमस्टी के पत्ते, दो टमाटर, दो मिर्ची, दो प्यास बड़े टुक्टो में कट करके रख लीजिए अब इन सभी को तूर दाल में डालके हमें प्रजर कोकर में डालना होगा तो सबसे पहले इन सभी को ट्रांसफर कर लीजिए ट्रांसफर करने के बाद यहाँ पे जो इमली हमने भिगो के रखे थे यह हम लास्ट में यूज़ करेंगे अभी नहीं यूज़ करेंगे तो अब हम इसमें पानी आट करेंगे तूर दाल में तो जितना आपने दाल लिया था उसका डबल पानी इसमें आट करना होगा तो अब हम इसे कुकर में रख देते हैं और एक धकल लगाके कवर कर देंगे कम से कम 4-5 विजल आने तक के लिए वेट कीजिए जैसी 4-5 विजल आ जाए तो फ्लेम ओफ करके बगल में रख दीजिए जैसी ठंडा हो जाएं कुकर को ओपिन करके देख लीजिए दाल कैसी बनी है अगर आपकी दाल थोड़ी सी और कुक नहीं हुए है तो आप और थोड़ा विजल दे सकते हैं यहां पर दाल बहुत ही अच्छे से कुक हो चुकी है तो लो फ्लेम में हम रख लेंगे और इसमें डालेंगे नमक दो चमच वन एंड़ हाफ स्पून मिर्ची अब हम इसमें एट करेंगी इमली का रस जो हमने भिगो के रखा था उसे आपको अच्छे से स्क्वीज करना हो थोड़ा सा हल्दी डाल के 10 मिनिट के लिए एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए तो यहां पर करीबन 10 मिनिट के लिए आपको अच्छे से मिक्स करना होगा इस तरीके से करने से डाल का कलर बहुत ही अच्छा आता है अब हम फ्लेम आउफ करके इसे बगल में रख लेते ह तो जैसे तड़का रेडी हो जाए दाल में ट्रांसफर कर लिजिए गर्म गरम और इस टाइम पर फ्लेवर बहुत ही अच्छी निकल के आती है तो आप इस दाल को जरूर ट्राइ कीजिए यह बहुत ही हल्दी वर्जन है तो आपने अगर इस वीडियो को पसंद किया हो तो ल आला ड्यम तो आँज के इस वीडियो में हमारे इस ड्रमस्टिक के पेड़ से हम कुछ पत्तों के साथ यह पोडी बनाने वाले हैं यह बहुती टेस्टी और बहुत ही स्वाधिस्ट बनता है, इडली, दोसा, चावल के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा drumstick के पत्ते, drumstick के पत्ते जब आप चूज कर रहे हों, तो light green कलर के पत्ते आप कट करके अपने पास रखिए, इन्हें एक paper में 12 गंटे के लिए रख दीजिए, 12 गंटे बाद अगर आप इनकी पूरी टहनिया इस सरीय से पकड़ेंगे, तो पत्ता जो है अलग हो जाएगा, और टहनिया जो है अलग हो जाएगी, तो यहाँ पे पत्ता जो है बहुती अराम से निकल चुका है, यह बहुती अच्छा टिप है दोस्तों, आप डेफिनिल्टी ट्राइ कीजिएगा, अब एक सप्रेट कड़ाई ले लिजिए, इसमें 4 चमच मोमफली डाल के लो फ्लेम में इसे अच्छे से फ्राइ कर लिजिए, जैसे 5-10 मिंट हो जाएए, यह अच्छे से फ् अब सेम उसी कड़ाई में हम डालेंगे 2 चमच तेल और इसमें हम एड़ करेंगे 2 चमच चना दाल और 2 चमच औरत दाल, इन दोनों को हलका सब फ्राइ कर लिजिए 2-3 मिंट के लिए, जैसे 2-3 मिंट हो जाएए, इसके बाद हम इसमें धनिया एड़ कर देंगे, यहाँ प करें 1-2 चमच जीरा और 1 कप सुखी लाल मेर्च, इन डाल के अच्छर से फ्राइ कर लिजिए, लो फ्लेम में रखिए फ्लेम को और अराम से टाइम लेके आप अच्छर से फ्राइ कर लिजिए, जैसी मिर्ची भी थोड़ी सी लाल या मिरून कलर में चेंज होने लग जा, उस टाइम पर फ्लेम को ओफ करके इन सभी को एक सप्लेट प्रेट में रख लीजिए, अब सेम उसी कड़ाई में 1 चमच तेल अट करके यहां पर डुम स्टिक के पत्तों को अट करना है, यहां पर मैंने 1 कप डुम स्टिक के पत्ते लिए है, उसके बाद हम अट करेंगे थ जादा ना डालें अगर आप जादा कड़ी पता डाल देंगे तो उसी का पूरा फ्लेवर आएगा तो थोड़े से कड़ी पता डाल के लो फ्लेम में बहुत ही अच्छे से मिक्स कीजे फ्राइ कीजे तो यह थोड़ा सा टाइम लेता है बड़ बहुत ही टेस्टी लगता है त अब यहाँ पर मैंने आधा साइस निम्बू जितना इमली और बारा लसुन लिये हैं और मुमफली और लाल मिर्च तो हमारी बन के तयार है ही तो अब इन सब को मिला के हम ग्राइन करेंगे बट बैच वाइस सबसे पहले हम यहाँ पर एट करेंगे लाल मिर्च और जो भी हमन और दाल चना दाल हमने फ्राइ करके रखा था वो सब एट कर देंगे और ड्रमस्टिक के पत्ते करी लिफ्स इन सभी को एट करकी ग्राइन कर लेंगे तो याद रखे जब आप ग्राइन कर रहे हूं एक बार मिक्स करके फिर रोक के एक बार मिक्स कर लीजे तो जैसे मिक्स करते हैं यह कुछ इस तरी के से दिखता है उसके बाद एड़ किजिए मुमफली तिल लसुन और इमली यहां पर जैसे कि मैंने आपको बताया था आदा साइज जितना इमली मैंने यहां पर लिया है इमली आड़ करने के बाद यहां पर हम एड़ करेंगे नमक वन एंड़ उसके बाद देख लेजिए हमारा जो है ड्रम स्टिक लिफ का पोड़ी रेडी हो गया है तो इससे आप गरम गरम चावल में घी डालके मिक्स करके खाए बहुत ही टेस्टी लगता है इडली के साथ दोसे के साथ दोसा जब हम बनाते हैं उसके उपर स्प्रिंगल करके अगर आप मेरी कोई भी रेस्पी बनाते हैं तो इंस्टाग्राम पर मेरे साथ शेक किजिए थैंक यू सो मुच वाचिंग अंडल देन टेक केर बाई बाई